नमस्कार सभी को, मैं Sudha Goswami एक बार पुनः अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। अभी जैसे कि विद्यालय बंद हैं और बच्चे विद्यालय नहीं आ रहे हैं तो उनको हमें बहुत ही तरह तरह के आकर्षक गृह कार्य भेजने पड़ते हैं। तो मैंने कुछ सुंदर गृह कार्य बनाए हैं जो मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहती हूँ। तो अगर गृह कार्य का स्वरूप अच्छा हो तो बच्चे पहले ही आकर्षित हो जाते हैं। तो मैंने ये गृह कार्य भेजने से पहले ये बनाया है कि अगर बच्चों को ऐसे फूल, पत्ती और पेड़ों के बीच में गृह कार्य दिया जाए तो उनको पहले ही अच्छा लगेगा कि कुछ बहुत अच्छा काम है जो मैम हमें भेजी हैं करने के लिए। तो देखिए, आप भी इस तरह कुछ आकर्षक बना सकते हैं। अभी आप घर से ही कुछ वीडियो बना करके बच्चों को सेंड कर रहे होंगे तो अपनी कक्षा में इस तरह के गृह कार्य को आकर्षक रूप आप दे सकते हैं और बच्चों को बहुत रुचिकर लगेगा। अब आते हैं गृह कार्य की तरफ। जैसे उनको हमारे परिवेश में पाठ है कि मेरा परिवार, तो उस पर आप एक सुंदर सा घर बना करके और उनके चित्र बना करके उस पर लिख सकते हैं कि आप इस पर लेख लिखिए अपने घर के ऊपर, अपने घर का सुंदर सा चित्र बनाइए और उस पर लिखिए कि आपका घर आपको कैसा लगता है, आपका घर किन किन चीज़ों से बना हुआ है और आप घर में क्यों रहते हैं, आपके घर में किन कामों में अपने घर के लोगों की सहायता करते हैं। तो इस टॉपिक पे आप बच्चों को दे सकते हैं कि वो घर के बारे में कुछ लिखें और बच्चों को आकर्षक भी लगेगा कि मैम या सर ने हमें घर बना के भेजा है और तो उनकी रुचि इसमें ज़्यादा बढ़ेगी। और ये टॉपिक है जो क्लास थ्री, फोर, फाइव तीनों क्लास के बच्चों को सरलता से दिया जा सकता है। बस उनके लिखने के तरीक़ों को आप बढ़ा सकते हैं कि छोटे बच्चे हैं तो उनको छोटा लिखना है, बड़े बच्चे हैं तो उनको ज़्यादा लिखना है। आसपास के भी बच्चों पड़ोस के घरों के बारे में लिखें। अब दूसरा है मेरे गांव का अस्पताल, पंचायत घर और डाकघर। तो यहाँ पे हमने सुंदर से गांव की तस्वीर बनाई है और उस गांव में कैसा अस्पताल है, कैसा पंचायत घर है, कैसा डाकघर है, वो बच्चे जान करके उसके बारे में लिखेंगे कि उनके घर में किस तरह का अस्पताल है, अस्पताल कितनी दूर है, पंचायत घर में क्या होता है, पंचायत घर में कौन बैठता है और डाकघर क्या होता है, डाकघर में कौन सा काम होता है और डाकिया के बारे में, ये सब जो संस्थाएं हैं सामाजिक <clears throat> सरकारी, इनके बारे में बच्चों की रुचि बढ़ेगी और ये उनको लगेगा और ये कि हमें सर या मैम ने भेजा है तो मुझे इसके बारे में और जानना पड़ेगा कि आप इसके बारे में लिख लिख के हमें भेजिए, उसका चित्र बनाइए। तो इसमें जितने भी ऐसे भ्रमण वाले काम हैं जो आसपास से ही हो जाएंगे उसको हम करा सकते हैं।
यहाँ पे मैंने पेड़ पौधों, पशु पक्षियों और मनुष्य की सहभागिता कैसे हम बच्चों को सिखा सकते हैं और उस पर वो उनके दिमाग में क्या सोच है, क्या समझते हैं वो कि पशु पक्षी, पेड़ पौधे और मनुष्य एक दूसरे पे कैसे निर्भर है, आप उसको लिखिए। तो यहाँ पे मैंने ये चित्र बनाया है, देखिए चिड़िया है, बंदर है, चिड़िया पेड़ पे बैठी है, बंदर है और एक लड़का लड़की का चित्र है, खरगोश है और दो सुंदर से पेड़ बने हुए हैं। तो आप ये बच्चों को भेज सकते हैं और बता सकते हैं कि आप इस चित्र को देख के आप क्या सीखते हैं, क्या सोचते हैं और एक दूसरे की निर्भरता को आप बताइए। अब यहाँ पे घर के प्रकार, कि घर कितने प्रकार के होते हैं, क्या आपके गाँव में सारे घर एक जैसे हैं? और तो उसको आप इसके में बना सकते हैं कि आप घरों के टीएलएम बनाइए कि घर कितने प्रकार के होते हैं, उनको आप जो आपके घर में चीज़ें हैं उनका प्रयोग करके आप इस तरह से घर को बनाइए। ये सब काम बच्चों को बहुत रुचिकर लगते हैं और खेल खेल में हम उनको बहुत कुछ सिखा सकते हैं। और ये है पास पड़ोस, जैसे कि उनका पड़ोस कैसा है, उनके पड़ोसी कौन है, उनके पड़ोसी का घर कैसा है, वो कौन से त्यौहार, खुशियाँ और कौन कौन से काम अपने पड़ोसी के साथ मिलकर करते हैं। तो उनको अपना घर बनाना होगा, अपने पड़ोसी का घर बनाना होगा और इस तरह से वो पास पड़ोस की उपयोगिता और आवश्यकता को सरलता से लिख सकेंगे। तो ये उनको बहुत ही आकर्षक लगेगा। जैसे कि पहला है कि पहले में मैंने घर के प्रकार लिए थे तो उसमें जो वो चित्र बनाएँगे या टीएलएम बनाएँगे, उसी के सामने अपनी और अपने पड़ोसी की एक तस्वीर लगा देंगे तो वो उनका पास पड़ोस भी बन जाएगा। तो एक टीएलएम में दो पार्ट आपके कवर हो जाएँगे। उसके बाद आता है, अपने घर का चित्र बनाइए और आप किन किन कामों में उनकी सहायता करते हैं, उसके बारे में भी लिखिए। तो यहाँ पे विभिन्न तरह के मैंने घर बनाए हैं। अब उसमें बच्चों से आप कह सकते हैं कि आपका घर कच्चा है, पक्का है, बहुमंजिला है, कैसा है, उसका आप चित्र बनाइए और आप किन किन कामों में अपने घर वालों की कैसे सहायता करते हैं वो हमें लिख करके और अपने घर वालों का हस्ताक्षर करा करके हमें भेजिए। तो ये भी बच्चों को बहुत रुचिकर और अच्छा लगेगा। अब आगे देखते हैं। ये देखिए, परिवेशी पशु पक्षी या जीव जंतु। तो हमें परिवेशी जीव जंतु का पाठ है हमारे, हमारा परिवेश में तो उसके लिए हम क्या गृह कार्य दे सकते हैं? उनको दे सकते हैं कि भाई जो पशु पक्षी आपको रोज़ दिखाई देते हैं, उनके चित्र बनाइए और जो आपको कभी नहीं दिखाई देते, उनके चित्र बनाइए जो आपकी पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं और उनके बारे में अधिक से अधिक जानिए। जैसे कुत्ता, बिल्ली, मेढक, ये सब बच्चों को अक्सर ही दिख जाते हैं, गाय, भैंस तो उनको जो उचित लगे, जो अच्छा लगे, वो वो बना सकते हैं। उसके बाद जैसे कि जिराफ, बाघ, भालू, ये सब तो गाँव में नहीं दिखते हैं, ये तो जंगल में दिखते हैं तो उनसे कह सकते हैं कि ऐसे जंगली जीव जो आपको रोज़ नहीं दिखते हैं, आप एक तरफ़ उनके चित्र बनाइए और उनके बारे में लिखिए और दूसरा जो आपको रोज़ दिखाई देते हैं उसके बारे में आप लिखिए। तो इस तरह का आकर्षक आप गृह कार्य उनको भेज सकते हैं, उनको बहुत अच्छा लगेगा और बड़े मन से वो ये कार्य को ज़रूर करेंगे, क्योंकि मैंने बच्चों को भेजा है और बच्चे इस काम में बहुत रुचि लेते हैं, उनके गार्जियन भी। अब देखिए यहाँ पे कुछ और जानवरों के चित्र मैंने लगाए हैं और इसमें आप शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी तीन तरह के जो जीव जंतु होते हैं उनके बारे में आप बच्चों को पूछ सकते हैं कि तीनों श्रेणियों के शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी जीव जंतुओं के आप चित्र बनाइए और ये किसको कहते हैं उसके बारे में आप अपने शब्दों में लिखिए। तो ये बच्चों को ये भी बहुत रुचिकर लगेगा। और आप जो टीएलएम भेज रहे हैं जो भी है, आप उनको उसको बता, बनाने का तरीका भी बता सकते हैं। और या फिर ये कह सकते हैं कि आप इसके चित्र बनाइए, इसके चित्र बनाइए और इनके बारे में आप लिखिए कि आप आ, कैसे इनको कैसे जानते हैं, मांसाहारी क्या खाते हैं, शाकाहारी क्या खाते हैं, सर्वाहारी जीव जंतु क्या खाते हैं। तो ये बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा। अगर हम सीधे ये कह दें कि सिर्फ आप क्वेश्चन आंसर अटेंड कर लीजिए, उसको पढ़ लीजिए, तो शायद घर बैठे बच्चे इस काम में कभी रुचि नहीं लेंगे जब तक उस उसको आकर्षक न बना दिया जाए, उनको खुद करके सीखने को ना कहा जाए। तो आप ये कर सकते हैं। अब एक देखिए इसमें एक और क्वेश्चन था, प्राकृतिक आवास में रहने वाले पशु पक्षी और स्वयं अपना घर बना के रहने वाले पशु पक्षी। तो ये भी हम उनको भेज सकते हैं कि आप देखिए कि आपके आसपास ऐसे कौन से पशु पक्षी और जीव जंतु हैं जो अपना घर खुद बनाते हैं और कौन ऐसे हैं जो प्राकृतिक आवास में रहते हैं, जो प्रकृति के द्वारा बने हुए घर में ही रहते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने बाघ लिया है, मछली ली है सुंदर सी, तो मछली तो पानी में रहती है और बाघ जंगल और गुफा में रहता है, तो ये प्राकृतिक आवास में रहने वाले हो गए। और जैसे चिड़िया है, खरगोश है, ये सारे अपना घर बनाते हैं, तो ये बच्चों को हम भेज सकते हैं कि आप इस तरह का कार्य कर सकते हैं। तो उम्मीद।